तो दोस्तों मैं आज आप लोगों को एक YouTube channel create करना सिखाऊंगा और इसमें ये भी बताऊंगा कि इसकी कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग भी होती है, छोटी और बड़ी सभी सेटिंग्स, जो मैंने शायद खुद भी अपने YouTube channel में ऑन नहीं किया था जब मैंने ये चैनल क्रिएट किया था। तो मैंने बाद में इसे क्रिएट किया, जिसके कारण मुझे कुछ लॉसेस भी झेलने पड़े थे। तो अगर आप पक्के यूट्यूबर बनना चाहते हो, ठान लिया है आपने, तो आप इस वीडियो को पूरा अंत तक ज़रूर देखें। फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोगों को एक नया ईमेल आईडी क्रिएट कर लेना है। नया ईमेल आईडी क्रिएट करने के लिए आपको कुछ करना नहीं है, YouTube का जो ऐप है उस पर क्लिक करना है, ठीक है। YouTube के ऐप पे क्लिक करने के बाद राइट साइड कॉर्नर में हमें क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे ही क्लिक करोगे ऐड अकाउंट का ऑप्शन आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। ऐड अकाउंट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद देख सकते हो यहाँ पर चेकिंग इन्फो आएगा, उसके बाद क्रिएट अकाउंट करना है, ठीक है। क्रिएट अकाउंट करने के बाद आपको यहाँ पर my self कर लीजिएगा। उसके बाद फर्स्ट नेम पे क्लिक करना है, ठीक है, और सर नेम दोनों पे आपको फिलअप कर लेना है अपना नाम। आप जो भी डालना चाहते हो डाल सकते हो, या तो अपना चैनल का नाम भी डाल सकते हो या अपना नाम डाल सकते हो, ठीक है। उसके बाद आपको अपना बर्थडे डाल लेना है या डेट ऑफ बर्थ डाल लेना है, डे डाल लेना है जो भी आपका दिन हो, उसके बाद जो भी आपका मंथ हो और ईयर हो, ठीक है। उसके बाद आपको अपना जेंडर मेल या फीमेल चॉइस कर लेना, आप जो भी हो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर जो बोल रहा है ये मुझे कि ईमेल आईडी आप सजेस्ट कर रहा है ये मेरे को, तो हम लोग सजेशन नहीं लेंगे, अपना हम लोग खुद ऑन क्रिएट करेंगे। Create your own Gmail address, आप लोगों को लिखने की ज़रूरत नहीं है यहाँ पे। उसके बाद आप लोगों को कुछ करना नहीं है, देख सकते हो अगर आप ये जो ईमेल आईडी अगर टेकन होगा तो ये बता भी देता है, देख सकते हो यहाँ पर दिया हुआ है कि यहाँ पर ये ऑलरेडी टेकन है, तो मैंने एक नंबर चेंज कर दिया, देख सकते हो ये आ गया। उसके बाद आप एक कोई भी सिंपली अपने हिसाब से एक पासवर्ड डाल लो। मैं एक पासवर्ड डाल देता हूँ ऐसे ही। उसके बाद मैं इसे नेक्स्ट कर देता हूँ। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पर देख सकते हो ये हम लोगों का ये ऐसा इंटरफेस खुलेगा, उसको स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद नेक्स्ट कर देना है। उसके बाद फिर से एक बार नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद फिर से स्क्रॉल डाउन करना है। उसके बाद I agree पे क्लिक कर देना है। ईमेल आईडी अलग से वो क्रिएट होके तैयार हो गया है। उसके बाद राइट साइड कॉर्नर में हम लोगों को क्लिक करना है, ठीक है। राइट साइड कॉर्नर में जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर हम लोग ईमेल आईडी बनाए थे वो आ गया है। उसके बाद your channel पे क्लिक कर देना है। Your channel पे क्लिक करने के बाद देख सकते हो how will be appear. उसके बाद नीचे हम लोग क्रिएट चैनल पे सिंपली कर देना है क्लिक, ठीक है। जैसे हम लोगों ने क्लिक किया उसके बाद देख सकते हो ये जो अपना चैनल है बन के तैयार हो गया है। पर ये जो चैनल है ना वो सिर्फ अपने YouTube channel का सिर्फ 10% ही है हुआ है। तो हम इसके बाद इस पर राइट साइड कॉर्नर में क्लिक करेंगे पेंसिल वाले आइकॉन पे। उस पर क्लिक करने के बाद नेम आएगा। नेम वाले राइट साइड कॉर्नर में देख सकते हो उस पर भी हम लोग पेंसिल वाले आइकॉन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद अपना नाम लिख देना है, ठीक है, लिख देना है नाम। एक बात याद रखना, अगर आप नाम लिखते हो ना तो उसके बाद आपको सिर्फ ये 14 दिन के भीतर ही आप चेंज कर सकते हो, मतलब 14 दिन के भीतर सिर्फ 2 बार ही चेंज कर सकते हो अगर आप अगर आप नाम चेंज करना चाहते हो दोबारा तब, इसलिए आप देख कर कर लेना आप। उसके बाद हैंडल हम लोगों को क्रिएट कर लेना है राइट साइड कॉर्नर में, उसी पे पेंसिल वाले आइकॉन पे क्लिक करके। जैसे हम लोग हैंडल क्यों क्रिएट कर रहे हैं ये भी मैं आप लोगों को दिखाऊंगा, ठीक है। पहले हम लोग अपना हैंडल क्रिएट कर लेते हैं। जो अगर ये टेकन नहीं होगा तो आपको फिर आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर सेव पे क्लिक कर देना है। किसी भी अगर बंदे को आप रिप्लाई देते हो तो आपका जो हैंडल है वो आपका हैंडल से ही आपका नाम शो करेगा, ठीक है। इसलिए हम लोग हैंडल क्रिएट कर रहे थे। उसके बाद आपको चैनल का जो URL है नीचे दिख रहा होगा। उसके बाद आपको डिस्क्रिप्शन में, जैसे आप अपने चैनल में जो भी डिस्क्राइब करना चाहते हो, मतलब अबाउट this channel, मतलब आप जो अपने चैनल के बारे में लिखना चाहते हो वो लिख सकते हो। तो सिंपली कुछ भी आप लिख सकते हो, हाय I am Rohit, और किस बारे में आप YouTube में वीडियोस डालते हो, किस बारे में आपका चैनल और कहाँ तक स्टडी किए हो। आप जो भी अच्छे से जितना अच्छा डिस्क्रिप्शन डालोगे उतना ही ज़्यादा अच्छा रहेगा। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा तो आप क्या करो कि किसी बड़े यूट्यूबर का भी आप खोल के देख सकते हो डिस्क्रिप्शन में, वो बहुत ही अच्छे लिखते हैं, किसी का भी खोल के आप देख सकते हो डिस्क्रिप्शन, ठीक है। अबाउट में जाने के बाद तो सीधे अपने कैमरे वाले आइकॉन पे क्लिक करना है। अब हम लोग बैनर और प्रोफाइल पिक्चर दोनों लगाएंगे, तो प्रोफाइल पिक्चर पे हम लोगों ने क्लिक कर दिया। आप जो भी चाहो वो ले सकते हो। मैंने एक रोहित ओझा का जो टैग है वो बना लिया है, उसको मैं यहाँ पर अपलोड कर दूंगा, ठीक है। अभी थोड़े देर में ये आ जाएगा, अभी आ दिख नहीं रहा होगा अभी, हाँ ये देख सकते हो ये सक्सेसफुली अपडेट हो गया है, ठीक है। उसके बाद हम लोग राइट साइड कॉर्नर में बैनर अपलोड करेंगे। बैनर को अपलोड करने के लिए सिंपली हमें अपने कैमरे वाले आइकॉन पे क्लिक कर देना है राइट साइड कॉर्नर में। उसके बाद मैंने एक बैनर बना के रखा है। अगर आपको दोस्तों बैनर बनाना नहीं आता है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो, मैं इस पर एक वीडियो भी बना दूंगा। ऐसे मैंने थंबनेल बनाने के लिए भी वीडियो बनाई हुई है, आप मेरे वीडियोस की प्लेलिस्ट चेक कर सकते हो, उसमें मिलेगा आप लोगों को। और मैं इसमें बैनर बनाना भी सिखा दूंगा, ठीक है। तो इसके बाद हम लोगों ने राइट बैनर भी अपलोड कर लिया, प्रोफाइल भी अपलोड कर लिया है, हम लोगों ने अपना नाम भी डाल दिया, हैंडल भी क्रिएट कर लिया है, ठीक है। हम लोगों ने लगभग सभी सेटिंग्स कर ली है यहाँ पे, ठीक है। अबाउट में आप देख सकते हो ऐसा दिखाई देगा डिस्क्रिप्शन जो मैंने बोला था। यहाँ पर नीचे कुछ ये आपका इंस्टाग्राम का और जिसका भी आप लिंक देना चाहते हो वो भी दिखाई देगा, मैं आपको लास्ट में दिखाता हूँ, ठीक है। ब्राउज़र को सिंपली दोस्तों हम लोगों को कुछ करना नहीं है। अब अपने फ़ोन के क्रोम ब्राउज़र को हम लोगों को ओपन करना है। ओपन ये बात ध्यान रख लेना कि आपने जो ईमेल आईडी डाला है वही ईमेल आईडी है कि नहीं, ठीक है। आईडी शो कर जाता है यहाँ पे, ठीक है। तो अब हम लोग सीधे सर्च करेंगे स्टूडियो, यहाँ पर सजेशन भी आएगा, ठीक है, पर हम लोगों को सजेशन वाले पे क्लिक नहीं करना है, ठीक है। जैसे ही क्लिक करोगे आप सजेशन वाले पे, आप दूसरे किसी पे चले जाओगे। यहाँ पर हम लोगों को क्लिक कर दिया, देख सकते हो यहाँ पर studio.youtube.com, ठीक है। उसके बाद हम लोगों को सीधे यहाँ से नीचे से नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद कंटिन्यू करना है। कंटिन्यू करने के बाद देख सकते हो यहाँ पर जो हम लोगों का YouTube का जो चैनल है वो खुल चुका है। राइट साइड कॉर्नर में मैंने क्लिक करके दिखा दिया है। यहाँ पर जैसे ही क्लिक करोगे उसके बाद यहाँ पर सबसे हम लोग इसमें कुछ करना नहीं है।
सबसे नीचे स्वैप करके जाना है और नीचे लेफ्ट साइड में एक सेटिंग वाले आइकॉन पे क्लिक कर देना है। उसमें क्लिक करने के बाद हम लोगों को जाना है इसमें से चैनल्स पे, ठीक है। चैनल्स पे आने के बाद हम लोगों को क्लिक करना है फीचर एलिजिबिलिटी पे। फीचर एलिजिबिलिटी पे देख सकते हो आप लोग, यहाँ पर 3 ऑप्शन है, ठीक है। तीनों ऑप्शंस जो है इन्हें अनेबल हम लोगों को करना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। फर्स्ट तो अपने आप खुद ही अनेबल रहता है, दूसरे वाले को हम लोगों को एनेबल करना है, और दूसरा वाला एनेबल हम लोगों ने इसलिए करना है क्योंकि जब हम लोग इसमें दूसरे वालों को एनेबल कर देंगे ना, तो उसमें फ़ायदा ये होगा कि हम लोग अपना जो हम थंबनेल और वीडियोस 15 मिनट से ऊपर भी अपलोड कर सकते हैं हम लोग। और ठीक है, इसके बाद हम लोगों को कुछ करना नहीं है। जैसे हम लोग क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद हम लोगों का 2 स्टेप वेरिफिकेशन आता है, तो आपको मोबाइल से या किसी से भी आप वेरीफाई कर सकते हो। तो हम लोग सिंपली यहाँ से मोबाइल से वेरीफाई करेंगे, ठीक है। मोबाइल पे वेरीफाई करके जो OTP आएगा वही OTP हम लोगों को इसमें 6 डिजिट का आता है, वो हम लोगों को फिल कर लेना है, ठीक है। जैसे मैंने अभी यहाँ पर ये फिल कर लिया है, ठीक है। फिल करने के बाद फ़ोन नंबर जो आपका वेरीफाई हो जाएगा। फ़ोन नंबर जब वेरीफाई हो जाएगा तो उसके बाद आपको सिंपली वहाँ से अपने वाले जो पेज था studio.youtube.com पे चले जाना है। देख सकते हो ये दूसरा ऑप्शन जो हम लोगों का अनेबल हो गया है, ठीक है, अनेबल हो गया है। अनेबल होने से लाइव स्ट्रीमिंग भी हम लोग इस पर कर पाएंगे। यहाँ पर दिखा देता हूँ मैं तीनों ऑप्शन आप लोगों को, videos longer than 15 minute, custom thumbnail और लाइव स्ट्रीमिंग, तीनों आप कर सकते हो। जैसे हम लोग ये थंबनेल होता क्या है, थंबनेल ये होता है ना जो आप वीडियो के ऊपर देखते हो इमेज लगी रहती है, वही इमेज, उसके बाद जो वीडियो चालू होती है, जो इमेज लगी रहती है सामने में, उसके बाद जो वीडियो चालू होता है वही थंबनेल होता है, ठीक है। इससे यही आपका बेनिफिट जो है, इसको आप ओपन करने पर, एक्टिवेट करने पर, आपको अनेबल करने पर, इस चीज़ का यही फ़ायदा आप लोगों को मिला है, ठीक है। तो इसके बाद हम लोगों को देख सकते हो मैंने जो वीडियो हम लोगों का बना हुआ है उस पर इमेज लगा हुआ है। इमेज लगने के बाद हम लोग उस पर अच्छे खासे जो भी आप इमेज लगाना चाहते हो, जितना अच्छा इमेज होता है उतना अच्छा आपका वीडियोज़ का व्यू भी जाता है, ठीक है। उसको हम लोग बोलते हैं कस्टम थंबनेल, ठीक है। उसके बाद लास्ट वाला और थर्ड वाला ऑप्शन बचता है हम लोगों का, एडवांस फीचर्स में अनेबल करना होगा हम लोगों का थर्ड वाला, ठीक है। तो थर्ड वाले पे क्लिक करना है। थर्ड वाले पे क्लिक करके स्वैप करना है। देख सकते हो video verification, valid ID, channel history. अगर आपने ये पुराने ईमेल आईडी पर बनाया है तो क्या होगा ना कि आपका जो हिस्ट्री है उस पर आप क्रिएट कर सकते हो उस पर हम लोग यहाँ पर करेंगे वैलिड आईडी, ठीक है। यूज़ वीडियो वेरिफिकेशन, आप वीडियो वेरिफिकेशन भी कर सकते हो, यूज़ your valid ID. हम लोग चुपचाप सिंपल से करेंगे, यहाँ पे सिंपल सा हम लोग यहाँ पर करेंगे वीडियो वेरिफिकेशन, ठीक है। वीडियो वेरिफिकेशन पर क्लिक करेंगे तो क्या जो आपने ईमेल आईडी डाला था उस ईमेल आईडी पर एक कोड जाएगा, ठीक है।
तो कोड गेट मेल पे कर देंगे क्लिक, ठीक है। जैसे ही हम लोग गेट मेल पे क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर दिखाएगा we have sent you an email, ठीक है। वो जो है उन लोगों ने क्या किया कि जो वीडियो हम लोगों को भेजा है वो मतलब जो वेरिफिकेशन करने के लिए जो भेजा गया ईमेल पे वो चला गया। हम लोगों को सिंपली यहाँ पर आना है, यहाँ पर देख सकते हो मेल में इस वाले ऐप पे क्लिक करना है। जैसे ही इस वाले ऐप पे क्लिक करेंगे उसके बाद देख सकते हो यहाँ पर मैंने जितने भी मेरे ईमेल आईडी उसमें से मैंने जो अभी ईमेल आईडी बनाया उसमें मैंने उस पर कर दिया, ठीक है, क्लिक। उस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हो YouTube की तरफ से मैसेज आया, उस पर मैंने क्लिक किया। स्क्रॉल डाउन करना है, स्टार्ट वेरिफिकेशन करना है, ठीक है। मैं पूरा आपको पूरा ही जितना भी मैंने प्रोसेस किया मैं शुरू से लेकर अंत तक आप लोगों को बता रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद देख सकते हो यहाँ पर अपना ईमेल आईडी भी आ गया। ईमेल आईडी आने के बाद देख स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद I agree और अलाउ पे क्लिक कर देना, ठीक है। जितनी भी यहाँ पर नो thanks के ऊपर जो एक खाली डिब्बा है उस पर क्लिक करके एग्री कर देना है। एग्री करने के बाद नेक्स्ट करना है सिंपली हम लोगों को। जैसे ही नेक्स्ट करेंगे तो दोस्तों आप लोगों को नेक्स्ट करने के बाद ये जो वीडियो वेरिफिकेशन के लिए अलाउ मांगेगा आपके कैमरे की तरफ से, ठीक है। हमने अलाउ भी कर दिया यहाँ पर। उसके बाद आपको सिंपली ये जो एरो पार हो रहा है जो मैं देख रहा हूँ इसमें, वो उसी एरो को आपको एक बार सिर्फ देख लेना है, ठीक है। जैसे ही आप एरो देखोगे यहाँ पर आपका अपलोडिंग your video हो गया, ठीक है। अब ये लगभग 24 घंटे के अंदर एक्टिवेट हो जाता है, ठीक है। तो मैंने ये एक्टिवेट मेरा हो गया है पर यहाँ पर दिखा नहीं रहा, ये 24 घंटे के अंदर हो जाएगा। इसके बाद हम लोग सिंपली आएंगे एडवांस सेटिंग पे, ठीक है। उसी के लेफ्ट साइड में देख सकते हो वहाँ पर एडवांस सेटिंग में आना है। उसके बाद हम लोग देख सकते हो यहाँ पर ऑप्शन दिया रहता है कि आपने जो कंटेंट बनाया है वो कंटेंट बच्चों के लिए है, 18 साल के नीचे के लिए वाले बड़े मतलब कि बड़ों के लिए है, ठीक है। तो नहीं, मेरा ये जो चैनल है मतलब कि मैंने ये बच्चों के लिए नहीं बनाया, तो हम लोग करेंगे सीधे no no it's not made for kids, ठीक है। इससे करने से ये फ़ायदा होगा कि जो आपका वीडियो जो है बड़े लोगों को भी सजेस्ट करेगा, ठीक है। उसके बाद हम लोग आ जाएंगे यहाँ पर बेसिक इन्फो में। बेसिक इन्फो में आने के बाद हम लोगों को अपना कंट्री सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि हम लोग इंडिया में रहते हैं तो इंडिया में लिख देना, ठीक है। इंडिया को हम लोगों को क्लिक करना है, यहाँ पर जो एरो है उस पर क्लिक करने के बाद आपको दिखा देगा कि आपका जो कंट्री है इंडिया से हो या कहाँ से बिलोंग करते हो, तो मतलब आप सही से दे देना कि ये आपका जो वीडियो है ना, ये वीडियो हम लोग इंडिया में ही सजेस्ट ज़्यादा करें, ठीक है। तो हम लोगों ने यहाँ पर डाल दिया। उसके बाद कीवर्ड्स पे आते हैं, ठीक है। कीवर्ड सबसे ज़रूरी है दोस्तों। अगर आप अपने चैनल पे कोई किसी ने चैनल बनाया और जो सर्च मारते हैं तो क्या होता है कि जो चैनल है वो दिखता ही नहीं है। तो हम लोग क्या करेंगे कि कीवर्ड जो है, कीवर्ड को हम लोग अच्छी तरीके से लिख देंगे। देख सकते हो मैंने जो बहुत सारे नाम लिखे हैं, Rohit tec, Rohit tec, आप जो मतलब बड़े अक्षर में, कैपिटल में, छोटे अक्षरों में, अलग अलग करके जितने तरीके से जो आपने चैनल बनाया, क्रिएट किया है, उसका नाम आप सभी तरीकों से इसको दे सकते हैं, ठीक है। आप जितना अच्छा नाम लिखोगे उतना ही तेज जो हम लोगों का ये चैनल आप सर्च करोगे तो उतना ही तेजी से फर्स्ट आपका चैनल शो करेगा, ठीक है। उसके बाद हम लोग आते हैं सीधे अपलोड डिफिकल्ट्स पे। अपलोड डिफिकल्ट्स में आने के बाद एडवांस सेटिंग में जाते हैं। एडवांस सेटिंग में जाने के बाद कैटेगरी पे जाना। हम लोग कैटेगरी क्या है, आप किस चीज़ पे ब्लॉग बनाते हो या ब्लॉग बनाते हो या वीडियो बनाते हो या कार्स एंड बाइसिकल बनाते हो या कॉमेडी बनाते हो या एडुकेशन पे आप वीडियो क्रिएट कर रहे हो, ठीक है। तो यही आप लोगों को बताना है। तो हम लोग यहाँ पर फिल्म एंड एनिमेशन डाल सकते हैं, या आप अगर आप टेक्नीशियन से हो तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी भी डाल सकते हो, या आप अपने किसी भी ये ब्लॉग बना रहे हो तो पीपल्स एंड ब्लॉग्स पे भी डाल सकते हो, ठीक है। तो हम लोग जैसे हम लोग अपना टेक पे बनाते हैं तो टेक वाला डाल दिया हम लोगों ने, ठीक है। उसके बाद ये सेलेक्ट होने के लिए यहाँ पर हम लोगों का जो है वीडियो लैंग्वेज है, ठीक है। हम लोगों को सबसे ज़रूरी चीज़ है दोस्तों कि आप जो लैंग्वेज डालते हो ना, लैंग्वेज होना चाहिए कि हम लोग किस लैंग्वेज में बना रहे हैं ये वीडियो, नहीं तो आपका जो वीडियो है ना ये कहीं अफ्रीका अफ्रीका में दिखाएगी और ये लगभग वीडियो का जो व्यू है बहुत ही कम चला जाएगा। तो हम लोगों को फर्स्ट ऑफ ऑल अपना लैंग्वेज जो है सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। लैंग्वेज हम लोगों ने सेलेक्ट कर लिया हिंदी, ठीक है। कैप्शन, और उसके बाद हम लोगों को इसमें कुछ करना नहीं है। अगर ये मैंने नो मेट्स फॉर किड्स किया था इसीलिए, क्योंकि जब आप किड्स में अगर जाते हो तो किड्स वाले में आप कमेंट नहीं कर सकते हो और आपका किड्स वाला चैनल है तो, और नहीं है तो आप उसमें आराम से कोई भी कमेंट आपके चैनल में कर सकता है, ठीक है। इसलिए मैंने वहाँ पर वो मना किया था, ठीक है। उसके बाद हम लोग आ जाएंगे यहाँ पर कस्टमाइजेशन में। तो कस्टमाइजेशन जो है ये भी एक बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप चैनल का अगर अच्छे से लोगो लगा के नहीं रखते हो या आप एक रिटर्निंग ट्रेलर नहीं लगा के रखते हो तो जो चैनल का इंप्रेशन है वो थोड़ा घट जाता है। तो हम लोग सिंपली देख सकते हो यहाँ पर channel trailer for people who has not subscriber, मतलब जो आपका जो बंदा आएगा, जो आपके चैनल को सब्सक्राइब जिसने नहीं किया, तो आप यहाँ पर एक ऐड कर सकते हो। और यहाँ पर एक नीचे भी है जो सब्सक्राइब किया हुआ है और उसमें जो आपके चैनल को व्यू करेगा तो ये वाला वीडियो खुलेगा, दोनों यहीं पर ऐड कर सकते हो आप, ठीक है। यहाँ पर ऐड का ऑप्शन आ रहा है, देख सकते हो, यहीं पर आप सिंपली ऐड कर सकते हो। इससे जो है आपका वीडियो और भी बेहतरीन दिखाई देगा, ठीक है। और उसके बाद हम लोग को आ जाना है ब्रांडिंग पे, ठीक है। तो ब्रांडिंग पे जब हम लोग आएंगे तो ब्रांडिंग तो हम लोगों ने पहले ही कर रखा है, जो हम लोगों ने अपना प्रोफाइल पिक्चर लगाया और बैनर लगाया, दोनों ही आप रिमूव और चेंज दोनों कर सकते हो, ठीक है।
उसके बाद हम लोगों को जाना है बेसिक इन्फो पे। बेसिक इन्फो में मैंने जैसे सिखाया कि आप अपना लिंक, जो फेसबुक लिंक है, इंस्टाग्राम लिंक है और जो भी आप लिंक एक्स्ट्रा देना चाहते हो यहाँ पर दे सकते हो। ये देख सकते हो हम लोगों का थंबनेल और हम लोगों ने जो कीवर्ड्स दिया था वो भी है, और अपना जो हम लोगों ने इंट्रो डिस्क्रिप्शन दिया था वो भी है, अपना चैनल का URL भी है। ऐड लिंक जो दिख रहा है, ठीक है, ऐड लिंक पे क्लिक कर देना है हम लोगों को। ऐड लिंक पे क्लिक करोगे तो उसके बाद आपको यहाँ पर लिखना होगा, जैसे आप इंस्टाग्राम में देना चाहते हो अपना लिंक, जैसे इंस्टाग्राम का लिंक आप देना चाहते हो तो आपको यहाँ पर लिख देना है फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम, ठीक है। और उसके बाद राइट साइड कॉर्नर में जो है आपको अपना इंस्टाग्राम का लिंक दे देना है, ठीक है। इतनी सारी सेटिंग होने के बाद जैसे ही आप यहाँ पर अपना URL दोगे, यहाँ पर पब्लिश का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। आप यहाँ पर सब सेट पब्लिश करोगे, जैसे ही सभी चीज़ लगभग सेव हो जाएंगी। तो दोस्तों आपका ये जो चैनल है पूरी तरह से अब जाकर तैयार हो गया है। तो आप यहाँ से पब्लिश होने के बाद यहाँ से आप बैक करके देख सकते हो कि आपका जो चैनल है वो किस तरह से क्रिएट हुआ और कितनी अच्छी तरीके से बना हुआ है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर राइट साइड कॉर्नर में क्लिक करोगे तो यहाँ देख सकते हो लगभग हर चीज़ का ऑप्शन अब अनेबल हो गया है। तो दोस्तों आपका जो चैनल है ये पूरी तरह से मैंने क्रिएट करवा दिया है। तो अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगे तो हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें।